हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है राज और आप देख रहे हैं Windows Techsolutions. तो मेरे पास ये dell का laptop है और इसके अंदर मुझे ये एरर आ रहा है, नो बूट डिवाइस फाउंड का एरर, ठीक है। तो इस वीडियो में मैं आपको कुछ ट्रबल शूटिंग स्टेप बताऊंगा जिनके थ्रू आप आइडेंटिफाई कर पाएंगे कि ये एरर क्यों आ रहा है, ठीक है। इस एरर के आने के बेसिकली दो रीज़न होते हैं। पहला तो कि bios के अंदर कुछ सेटिंग्स का इशू हो गया जिसकी वजह से हार्ड डिस्क जो है वो बूट नहीं कर पा रही है, ठीक है। दूसरा रीज़न ये हो सकता है कि आपके हार्ड डिस्क में कुछ फिजिकल इशू आ गया है जिसकी वजह से जो हार्ड डिस्क है वही डिटेक्ट नहीं हो रही है, ठीक है। तो यही दो रीज़न होते हैं जिसकी वजह से एरर आता है। तो हम चेक करते हैं। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, आपने अपने laptop का जो bios होता है ना, bios सेटिंग्स, उसको ओपन करना है, ठीक है। तो मैं dell का laptop यूज़ कर रहा हूँ, तो dell के laptop में जो F2 फंक्शन की होती है ना, इससे bios ओपन होता है, ठीक है। तो आप देख लेना, अगर आप hp का laptop यूज़ कर रहे हो या फिर लेनोवो का laptop यूज़ कर रहे हो तो आप गूगल पे चेक कर लेना कि कौन सी की से उसका bios ओपन होता है, ठीक है। तो पहले मैं laptop को शट डाउन करता हूँ, ठीक है। फिर से पावर ऑन करेंगे इसका और F2 से हम पहले bios ओपन करेंगे। इसको कंटिन्यूसली प्रेस करना है और यहाँ पे देखिए bios ओपन हो गया dell के laptop में, ठीक है। तो सबसे पहले हम जाएंगे सिस्टम इंफॉर्मेशन के अंदर और यहाँ पे हम चेक करेंगे कि जो हार्ड डिस्क है वो डिटेक्ट हो रही नहीं हो रही है bios के अंदर, ठीक है। तो हम जाएंगे सिस्टम इंफॉर्मेशन के अंदर और राइट साइड पे मैं अगर इसको स्क्रॉल डाउन करूं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो प्राइमरी हार्ड डिस्क है, जो हमारी मेन हार्ड डिस्क है, वो शो नहीं हो रही है, नन लिखा हुआ है, मतलब कुछ भी इंस्टॉल नहीं है। यहाँ पे आपको लिखा हो सकता है या फिर नन, या फिर लिखा हो सकता है कि नॉट इंस्टॉल्ड, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि जो हार्ड डिस्क है वो bios में डिटेक्ट नहीं हो रही है, सिर्फ मेरा जो सी डी रोम है ना वही डिटेक्ट हो रहा है बस, ठीक है। तो इसको सॉल्व करने के लिए जो पहला स्टेप हम अप्लाई कर सकते हैं, हम लोड डिफ़ॉल्ट का एक ऑप्शन होता है, ठीक है, उसको हम प्रेस करेंगे, ठीक है, उसको सेलेक्ट करेंगे। अगर आप hp का laptop यूज़ कर रहे हो तो उसमें आपको एक ऑप्शन मिलेगा फैक्ट्री डिफ़ॉल्ट, तो उसको आप सेलेक्ट कर लेना। तो मैं dell का laptop यूज़ कर रहा हूँ तो इसमें ऑप्शन मिलता है लोड डिफ़ॉल्ट का, ठीक है। तो मैं लोड डिफ़ॉल्ट करूँगा। बेसिकली इस ऑप्शन से क्या होता है, जो bios की जो बाय डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स होती है ना, वो उस वो चेंज कर लेता है, पूरी बाय डिफ़ॉल्ट सेटिंग में आ जाता है। तो उससे अगर हार्ड डिस्क bios में शो नहीं हो रही होगी, ठीक है, तो वो शो होने लग जाएगी अगर कोई फिजिकल एरर ना हुआ तो, ठीक है। तो मैं लोड डिफ़ॉल्ट पे क्लिक करता हूँ, ओके करते हैं, ठीक है। और उसके बाद हम एग्जिट, सेव चेंजेस और एग्जिट करते हैं और अब चेक करते हैं कि एरर फिक्स हुआ कि नहीं हुआ। और अगर आप hp का laptop यूज़ कर रहे हो तो उसमें आपको ऑप्शन मिलेगा फैक्ट्री डिफ़ॉल्ट का, तो आप वो सेलेक्ट कर लेना। तो अभी ये रीस्टार्ट हो रहा है।
और आप देख सकते हैं bios में सेटिंग करने के बावजूद भी मुझे एरर आ रहा है नो बूट डिवाइस फाउंड का, ठीक है। अब जो हमारा नेक्स्ट स्टेप है उस पर हम क्या करेंगे, आ, हर laptop के अंदर डायग्नोस मोड रन करने का ऑप्शन होता है, ठीक है। तो डायग्नोस मोड क्या करता है, वो सारा आपका हार्डवेयर चेक कर लेता है, ठीक है, और जो भी रिजल्ट होगा वो दिखा देता है कि हार्डवेयर में क्या क्या इशू है आपके। तो dell के laptop में अगर आपको डायग्नोस मोड रन करना है तो उसके लिए आप क्या करेंगे, जो एफ ट्वेल्व की है ना इसको प्रेस करना है अपने laptop ऑन करके। तो पहले मैं laptop को शट डाउन करता हूँ, ठीक है, शट डाउन हो गया, ठीक है। अब मैं इसको ऑन करके जो एफ ट्वेल्व की है इसको प्रेस करूँगा और हम डायग्नोस मोड रन करेंगे। अब देखिए यहाँ पे ये ऑप्शन मिल गया मेरे को डायग्नोस्टिक का, ठीक है। इस पर आपने जाना है, ठीक है, और एंटर प्रेस कर देंगे, ये स्टार्ट हो गया हमारा डायग्नोस मोड। तो ये सारे जो आपके हार्डवेयर उनको चेक करता है एक एक करके। तो पहले ये मेरा जो डिस्प्ले है उसको चेक कर रहा है, तो डिस्प्ले मेरा ठीक है, तो मैं यस पे क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। ये सारे यहाँ पे हार्डवेयर पार्ट्स को चेक करता है एक एक करके। अभी मेरी हार्ड डिस्क को चेक कर रहा है और यहाँ पे आप देखेंगे इसने मुझे एरर दे दिया है कि जो हार्ड डिस्क है वो नॉट इंस्टॉल है, ठीक है। हार्ड डिस्क जो है वो इंस्टॉल ही नहीं है। तो इसका मतलब ये है कि अब आपको फिजिकली अपने laptop को एक बार ओपन करके बैक साइड से और हार्ड डिस्क को चेक करना पड़ेगा, क्योंकि अभी इस एरर के मुताबिक कि आपके हार्ड डिस्क में ही इशू है कुछ। तो मैं इसको अभी यहाँ पे कैंसिल कर देता हूँ, ठीक है, और कैंसिल करके मैं laptop को शट डाउन करता हूँ। पहले मैंने यहाँ से इसको एग्जिट करते हैं, डायग्नोस मोड को जो है उसको स्टॉप करके पहले मैं एक बार laptop को शट डाउन कर दूँ, उसके बाद मैं बैक साइड से इसको ओपन करूँगा और हम हार्ड डिस्क को चेक करेंगे। देखिए अभी एरर आ रहा है, ठीक है। तो मैं इसको शट डाउन करता हूँ, ठीक है, आपने सही ढंग से इसको शट डाउन कर लेना है। देखिए मेरा शट डाउन हो चुका है, ठीक है। शट डाउन करने के बाद अब मैं एक बार अपने laptop को बैक साइड से ओपन करता हूँ और हार्ड डिस्क को चेक करेंगे। तो दो स्क्रू लगे, मैं दोनों स्क्रू ओपन कर लेता हूँ एक बार। दोनों स्क्रू मैंने ओपन कर लिए हैं, ठीक है। अब मैं इसका कवर ओपन करके, और मेरे केस में आप देख सकते हैं ये मेरी हार्ड डिस्क है, ठीक है। और ये देखेंगे यहाँ पे ये जो हार्ड डिस्क है वो लूज़ हो रखी है यहाँ से, ठीक है। अगर ये थोड़ी भी थोड़ी भी लूज़ होगी ना तो ये डिटेक्ट नहीं होगी bios के अंदर और ये बूट नहीं करेगी। तो मेरे केस में तो हार्ड डिस्क लूज़ हो रखी है, तो मैं क्या करूँगा, सिंपली इसको टाइट कर दूंगा यहाँ से, ठीक है। आपने देखिए पूरी तरह टाइट हो गई है, ठीक है।
और इन केस मैं आपको एक बार हार्ड डिस्क निकाल के दिखाता हूँ। आपने क्या करना, अगर आपकी हार्ड डिस्क प्रॉपरली कनेक्टेड थी उसके बाद भी ये एरर मिल रहा है आपको, तो जो पहली चीज़ आपने क्या करनी है, अगर यहाँ पे कोई डस्ट लगी हुई है ना, इसके अंदर कोई डस्ट लगी है, तो आपने फूक मार के वो जो डस्ट है उसको साफ़ कर लेना है, ठीक है। और कभी-कभी क्या होता है कि हार्ड डिस्क में ना कार्बन जम जाता है इधर ब्लैक कलर का, जो ये गोल्डन आप देख रहे हैं इसके अंदर ब्लैक कलर का कार्बन जम जाता है, तो उस कार्बन को आपने साफ़ करना है। तो कार्बन साफ़ करने के लिए बेसिकली आपने क्या करना है, जो रबड़ होता है ना, रबड़ जो पेंसिल और रबड़ आती थी हमारी पहले, तो रबड़ लेनी है, ठीक है, मार्केट से रबड़ खरीद लेना अगर नहीं है आपके पास। और उसको अगर यहाँ पे ब्लैक ब्लैक सा कार्बन जमा हुआ है तो यहाँ पे उस रबड़ से उसको रब करके आपने साफ़ करना है, ठीक है, रबड़ लेके। और अगर यहाँ पे गोल्डन के ऊपर थोड़ा थोड़ा ब्लैक ब्लैक सा कार्बन जमा है तो रबड़ लेके उसको साफ़ कर देना आपने, ठीक है। बिल्कुल ऐसा होना चाहिए जैसे आप देख रहे हैं पूरा गोल्डन एकदम साफ़ है, तो इस तरह की आपकी हार्ड डिस्क होनी चाहिए, ठीक है। और साफ़ करके आपने कोई पानी या किसी लिक्विड से साफ़ नहीं करना, ठीक है, वो रबड़ से ही साफ़ करना है आपने, ठीक है। तो ये करने के बाद अपनी हार्ड डिस्क को वापस लगा देना। कभी-कभी क्या होता है कि हार्ड डिस्क को रिकनेक्ट करने से भी ये इशू सॉल्व हो जाता है। आपने निकाली फिर से लगा दी तो वो वापस शो करने लग जाती है bios में। तो मैंने लगा दी वापस टाइट करके अपनी हार्ड डिस्क को। अब मैं ये कवर जो है इसको बंद करके अब चेक करते हैं एक बार। मैं एक बार कवर को फिक्स करता हूँ एक बार, ठीक है। मैंने एकदम आपने सही से पूरा एकदम पैक कर देना वापस, जैसे लगे हुए थे स्क्रू सारे लगा के। अब मैं एक बार इसको वापस ट्राई करता हूँ, ऑन करते हैं, ऑन हो गया। अब चेक करते हैं कि बूट हो रहा है नहीं हो रहा है। तो आप देख सकते हैं मेरे केस में विंडोज़ जो है बूट हो गई है, ठीक है, चलने लग गई है, ठीक है। तो जो मैंने आपको ट्रबल शूटिंग मेथड बताए हैं आपने वो फॉलो करने हैं, ठीक है। पहला तो स्टेप ये है कि आपने bios के अंदर चेक करना है कि हार्ड डिस्क शो हो रही नहीं हो रही है, ठीक है। अगर bios के अंदर शो नहीं हो रही हार्ड डिस्क तो आपने डायग्नोस मोड रन करना है। अगर वहाँ भी हार्ड डिस्क को दिखा रहा है कि नॉट इंस्टॉल है तो उस केस में आपने क्या करना है, laptop को ना बैक साइड से ओपन करना है और अपनी हार्ड डिस्क को चेक करना है। जो जो मैंने बताया कि हार्ड डिस्क को कैसे आप साफ़ कर सकते हो अगर उसमें कार्बन जम गया है, तो वो सब चीज़ें आपने अप्लाई करनी है। और अगर उसके बावजूद भी नहीं चल रहा तो इन केस कि आपकी हार्ड डिस्क का एरर आ चुका है, आपकी हार्ड डिस्क क्रैश हो चुकी है, वो डिटेक्ट नहीं हो रही है, तो उस केस में आपको दूसरी हार्ड डिस्क लगानी पड़ेगी, ठीक है। तो ये कुछ ट्रबल शूटिंग स्टेप्स जो मैंने बताए आप फॉलो कर सकते हैं, जो आपका इशू है वो सॉल्व हो जाएगा। So thank you, thanks for watching Windows Tech Solution, have a nice day.